नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज बात किया जाएगा यूपी ट्रिपल एस के थ्रू आने वाले समस्त वैकेंसी के बारे में, एग्जाम डेट के बारे में और कौन सा एग्जाम कब होने वाला है और रिजल्ट के बारे में आपको ऑफिशियल अपडेट दिया जाएगा, जिसमें लेखपाल भर्ती होगी, आपका वन दरोगा सॉरी आपका वन रक्षक रिजल्ट होगा, कब से यूपी ट्रिपल एस आपका एग्जाम स्टार्ट कर रहा है और हाल में कौन सा विज्ञापन आपका अगले मंथ या इसी मंथ के लास्ट में देखने को मिलेगा, उसके बारे में डिटेल से बताया जाएगा। यूपी ट्रिपल एस की आप जानकारी जो चाहते हैं ऑफिशियल ऑथेंटिक, तो चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पे बस स्पेशल आपको यूपी ट्रिपल एस की जानकारियाँ मिलती हैं। तो चलते हैं दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। यूपी ट्रिपल एस एग्जाम के संबंधी किसी भी पीडीएफ नोट्स आपको ऑफलाइन या ऑनलाइन क्लास कोई मटेरियल चाहते हैं तो नीचे एक व्हाट्सएप का लिंक है, वहाँ पे यूपी ट्रिपल एस संबंधित सभी जानकारी के लिए आप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और सारा चीज़ आपको मुफ्त में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। नीचे व्हाट्सएप में डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है। दोस्तों सबसे पहले न्यूज बात करते हैं आपका प्राविधिक सहायक यानी एजीटीए की वैकेंसी का। एजीटीए के बारे में मैंने बताया था कि इसका विज्ञापन पेड 2021 से बन गया था, लेकिन कुछ पेड 2022 के नए विज्ञापन आने की वजह से, मतलब फार्म आने की वजह से और दो से तीन वैकेंसियाँ पहले ही अपडेट होने की वजह से पेड को मतलब एजीटीए की वैकेंसी को होल्ड कर दिया गया था। इसका विज्ञापन देखिए अब कब तक आ सकता है, मैं आपको ऑफिशियल बता रहा हूँ। आज न्यूज़ क्या दिया उसके बारे में डिटेल से बात करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन है चौंतीस सौ छत्तीस पदों के लिए, चौंतीस सौ छत्तीस पद इसमें है। इसमें आपके पैंतीस आपके शायद पद और बढ़ सकते हैं, लेकिन इसमें नौ सौ जो छः पदों की बात की गई है पेड दो हज़ार इक्कीस से अभ्यर्थी थे, इनको आवेदन में मौका नहीं दिया गया था, <clears throat> जिससे सुप्रीम कोर्ट गए थे, सुप्रीम कोर्ट में उनकी जीत हुई थी और वहाँ के वहाँ से आर्डर पास हुआ था जिसमें साफ साफ बताया गया था कि इनके लिए स्पेशल उम्र का बेनिफिट दिया जाएगा और आवेदन में इनको वरीयता दी जाएगी। इनके लिए जो सीट खाली है नौ सौ छः पदों के लिए स्पेशल कोटा के तहत इनको आवेदन किया जाएगा, मतलब उनके लिए आसान होगा, ठीक है, मतलब नौकरी का। तो यही है, इसमें आप आवेदन नहीं कर पाएंगे। जो पच्चीस सौ देखिए इसमें इसमें यहाँ पे साफ साफ डिटेल्स दिया जाएगा, जो पच्चीस सौ चार पदों के लिए ही आपको डायरेक्ट भर्ती का मौका मिलेगा, जिसमें ओपन सभी अभ्यर्थी अब आवेदन कर सकते हैं। नौ सौ छः वाले में आपको मौका नहीं मिलेगा। ये वही स्पेशल अभ्यर्थी है जिनका एज का बेनिफिट मिला है या किसी अन्य बेनिफिट की वजह से इनको सुप्रीम कोर्ट ने राहत दिया है, ठीक है, वही आवेदन कर सकते हैं। इसमें जो योग्यता संबंधी मैं आपको डिटेल्स वीडियो ला दूंगा, कौन कौन इसका परसेंटाइल स्कोर क्या चाहिए उसके लिए ला दूंगा। परसेंटाइल स्कोर ज़्यादा नहीं चाहिए, लेकिन इससे योग्यता मैटर करेगा। इसमें बी एस सी ए जी चाहिए, ठीक है, वही इसमें आवेदन कर सकता है। और डिटेल्स आपको लाऊंगा वीडियो में। ये दोस्तों लेखपाल भर्ती परीक्षा की रीट लगी है, जिसका दो से दो था, एक नौ था, तो ये नौ वाला रीट है, आप देख सकते हैं। नौ तारीख को फिर एक सुनवाई के लिए लखनऊ बेंच में, इलाहाबाद के लखनऊ बेंच में इसकी सुनवाई होने वाली है। डेट पे डेट पड़ते जा रहे हैं, अभ्यर्थियों को राहत मिलती नहीं दिख रही, क्योंकि सरकार ने इस पर कोई हस्तक्षेप करना बंद कर दिया है। आयोग भी सीरियस नहीं ले रहा है, क्योंकि क्योंकि परीक्षा में संलिप्तता कई सेंटर पर देखने को धांधली मिली है, तो कहीं आयोग से धांधली मिली है, कहीं कहीं से मिली है। तो इस पर भर्ती तो पूरी धांधली से भरी हुई है, लेकिन सरकार कुछ कर नहीं सकती, क्योंकि सरकार को क्लीन चिट देना है। यदि सरकार भर्ती में हाथ डालेगी तो उसके भी हाथ काले दिखाई देंगे। इसलिए सोचा किसी भर्ती को कंप्लीट किया जाए जल्द से जल्द, जैसे यूपीएसआई हुआ था, ठीक है। इसमें आपको नौ तारीख को हियरिंग लगी है, नौ तारीख को फिर सुनवाई होनी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो मैटर टोटल दिया हुआ है, तो नौ तारीख के लिए लेखपाल भर्ती का होगा। जैसे यहाँ से मैटर क्लियर होगा, जैसे यहाँ से मैटर क्लियर होगा तुरंत आपका रिजल्ट दे दिया जाएगा। फिर भी उम्मीद मांग के चलिए कि मार्च में रिजल्ट आने की उम्मीद है, उससे पहले कुछ उम्मीद दिख नहीं रही है, क्योंकि अभी दो दो सुनवाई, एक नौ को होने वाली थी, एक नौ को, एक दो को, एक नौ को, ठीक है। तो सुनवाई डेट बाय डेट पड़ती जा रही है, जैसे हमेशा कोर्ट में डेट पड़ते रहे थे, हर मतलब कोर्ट में डेट पड़ने की प्रक्रिया चलती रहती है, वैसे यहाँ भी चल रही है, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों यदि आप यूपी पीसीएस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं या स्टेट पीसीएस, बिहार पीसीएस या यूपी पीसीएस, यूपी ट्रिपल एससी आदि एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आपका इंतजार समाप्त हो चुका है। फिजिक्स वाला ने यूपी पीसीएस की तैयारी के लिए दो फरवरी से अपना बैच कोर्स लॉन्च कर दिया है। आपको कहाँ से ये कोर्स लेना है, कहाँ पे आपको देखना है, सारा आपको डिटेल्स मैं बता रहा हूँ। आपको एक वो नीचे लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, वहाँ पर जाके आप फिजिक्स वाला के यूट्यूब चैनल पर आप जाके वहाँ पे सब्सक्राइब करके आगामी आने वाले दो फरवरी से स्टार्ट होने वाले यूपी पीसीएस के एग्जाम के लिए R O R O, U P P C S जितने भी यू पी पीसीएस के थ्रू जितने भी एग्जाम होते हैं लोक सेवा के थ्रू, आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं और आगामी आने वाले एग्जाम के लिए आप बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, आप जाके चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
अब अगला जो आपका रिजल्ट संबंधित है वन सिपाही, मतलब वो सिपाही क्या है, वो वन रक्षक होते बोलते हैं, ठीक है, जिसका एग्जाम हो गया था, छः सौ साढ़े छः सौ पदों की भर्ती होने वाली थी। तो इसका रिजल्ट आपको इसी मंथ के लास्ट में देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये रिजल्ट प्रोसेस में रखा गया है। एएसओ है, कंप्यूटर ऑपरेटर है, उसके बाद आपका फॉरेस्ट गार्ड है, यही सब रिजल्ट आने वाले हैं। दो से तीन रिजल्ट आयोग के तीन मंथ, तीन रिजल्ट इसमें आयोग को देने हैं, जिसमें वन रक्षक को प्रायोरिटी दी गई, वन रक्षक को सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी दी गई है। आपका यही रिजल्ट इसी महीने आ जाएगा। कट ऑफ संबंधी जानकारी चाहते हैं तो नीचे कमेंट कीजिएगा, आपको सटीक कट ऑफ हमारे चैनल पर बताई जाएगी। जो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस सभी कैटेगरी का कितना जा सकता है, फाइनल में कितना अंतर देखने को मिल सकता है, ठीक है, नीचे जरूर कमेंट कीजिएगा। हम यही बोलेंगे जिसका अच्छा नंबर है 140 के ऊपर नंबर है, ठीक है, क्योंकि देखिए कट ऑफ बढ़ेगी हंड्रेड परसेंट, फिजिकल में कुछ भी रहे लेकिन कट ऑफ बढ़ेगी, तो 140-50 का जिसका नंबर रहेगा वो ज्वाइनिंग ले लेगा। वैसे 130 के ऊपर वाले दौड़ सकते हैं, अपनी तैयारी में बेटर कर सकते हैं, ठीक है। मैं जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, तो तैयारी में लगे रहिए, क्योंकि रिजल्ट के बाद आपको दौड़ने का मौका नहीं मिलेगा। यूपी ट्रिपल एस सी अगले मंथ से अपने सारे एग्जाम स्टार्ट कराने जा रहा है, जिसमें कंबाइंड टेक्नीशियन हो गया, वन दरोगा हो गया, ठीक है, मुख्य सेविका हो गया, बीडीओ हो गया, ये सारे एग्जाम अगले मंथ से स्टार्ट हो जाएंगे। तो इसके लिए अपने प्रिपरेशन को टाइट कीजिए और तैयारी में लग जाइए, क्योंकि इसके बाद लगातार एग्जाम होंगे, आवेदन होंगे, सारी प्रक्रिया चलती रहेगी, क्योंकि आयोग सारे रिजल्ट आपका निकाल चुका है। अब कोई रिजल्ट निकालने को बचा नहीं है, बस लेखपाल का, तो लेखपाल का प्रोसेस में है। इसके बाद आयोग की प्राथमिकता है कि बस एग्जाम कराया जाए, आवेदन लिया जाए, एग्जाम कराया जाए, ठीक है। जो जानकारी थी आपको दे दी गई है। ज़्यादा जानकारी के लिए व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ जाइएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।